hello students हां जी आप पिछले वीडियो दे विच फर्स शैब्तर दे पिछली वीडियो दे विच दख्विए आसी प्लांट्स कि में ग्रोकर दे प्लांट्स सीर्ष्टों ग्रोकर दे जो तो नो नो फेवर्यबल पंडिशन्स मिल दिया ने अगे आप पढ़ांगे भी plants कले गले seeds तों ही नी grow कर दे seeds तो इलावा होर अलग अलग पाट तो भी grow कर देने हांजी अबर next topic other way in which plants reproduce new plants grow not only from seeds but also from other part of the plant like stem, leaves and root हांजी seeds तो भी नहोर के रे plants ना grow कर देने question भी बन किया सदा root, leaves and stem examples है आप नीचे करांगे reproduction from stem, stem तो कि में reproduce कर दे several natural and artificial methods are used to grow new plants from stem some of them are, हांजी कहांदे कुछ लग-लग method ने, कुछ natural method ने, कुछ artificial method ने उन जिनना दे थरू कहांदे stem तो grow कर देने, first is stem cutting rose, sugarcane, mongovillia grow from stem cutting when a part of the stem contain the bird is cut and plant in the soil, a new plant grow from it rose, दा सबनों चंगी तरहां पता है, कलम लगाने जिननों अपकेने या rose दे एक छोटा जा stem नों कट कर दे उननों, आप मिट्टी दे विचे जो दो grow को दब दिया है तो उत्तो नमा रोज दा प्लांट ग्रोव हो जान्दा, देखो stem cutting दी डाइग्राम है, parents plant है, parents plants नों cutting करके नमे थांते बिचे आप ग्रोव कीता तो उत्तो नमा प्लांट ग्रोव करना स्टार्ट हो गया, next is grafting, grafting जा किन्दा है, sometimes a portion of shoot, अपा पार्ट सो प्लांट कीता से ने, root system, ते शूट सिस्टम, root मी जो तार्थी दे निचले पाट होनों, root system, ते तार्थी रूपला ज दा होस्ट प्लांट ग्रोव इंटो निव प्लांट हेल्थी प्लांट हां जा देखो, एक होर प्लांट है, किसे होर प्लांट दा स्टैम है, ते एक इसे होर प्लांट दा स्टैम है, दोना नो जो तापा अटेच कर दने हैं, ते नमा प्लांट ग्रोव करना स्टार्ट कर द लेरिंग दा स्टेम ऑफ जैस्मीन और रस्पर रस्पर बैरी प्लांट कैन बी बेंट अंडिलिट टाच दा ग्राउंड हांची कुछ होल प्लांट सज्जे में जैस्मीन है रस्परी है आदिको डाग्राम दे विच चैने उन्ना टाइम बेंट हो जैंदी जिन्ना च रहोता तिन्हों टाच नहीं कर लेंदी एपोशन ऑफ दा स्टैम विद अस्वाइल लेविंग दा ग्रोईंग टिप ऑपन हांची कैन दे कुछ पोर्षन होदा स्वाईल दे विचि स्टैम बडा की भिच हो जान दा कावर हो जान दे कुछ बोषन ओदा उपर ओपन रहे जान दा म portion can be cut to grow a new plant हाँ जा देखो इसे नमा प्लांट ग्रो हो गया इन्हों अप्पा काट के एक नमा प्लांट भी ग्रो करवा सकते हैं next runners plants like strawberry have horizontal stems horizontal means steady vertical हुंदा है बिल्कुल सिद्धा upward horizontal means एदा लंबी टेडी have horizontal stems that grow on the ground they grow roots in the interval and produce new plants these are called runners आदेखो रनर्स की में हुंदेने केंदे तर्ती दे बिचिकन है में होरिजेंटल है था स्टेंप जन्द है नीचे नीचे हारी का थोड़ी थोड़ी इंटर्वल तरूर्स ग्रो करनीया स्टार्ट कर दें जिन्हों आप बोल देयां नेक्स्टाइब रिप्रदक्शन फ्रॉम लीव्ज कुछ प्लांट्स हों देने लीव्ज तो भी ग्रो कर देने में इग्जंपल अब राइफीलियम आदेको ब्राइफीलियम है इधे पत्य है उत्ते चोट चोट पत्य हैं दे जुन्हों अपने बोल देयां शाथ प्लाज इस्टी प्लांट्स द्वैल्प यद्डेफाव लीव्ज टवेल्फ इंप्ल्प इंटू दा नीउ प्लांट्स शुन्हों ग्रो दिवह करसी रिकार्णट्शल्ठ अधे या-चोटो प्लांट्स शुन्हाल्स मुटीम आचे से अचाओ है एं शोटी घ्री ल dally-e-leys grow from roots जिमें कैरर दी एक्झाप्ल करें आपा हम देख देगा जहरे हम ओली यह सहरे किया है, रूर्तों घरो कर देने reproduction from spores spores की इंदर एंजे some plants like ferns example गज़े एदी example बुछ लंदेने give the examples of plants which are reproduce from spores example दोंगे ferns and mosses do not bear fruit or seeds खर्णदेएग को दो plants ने जेड़ ना fruit ना seeds ने फिर नमे plant की में ग्रो कर देने they have special structure like called spores to give rise to new plants उन्ना को एक special type structure हुँदी जिन्नों बोल देया है पाँ spores we can see brown doubts on the underside of a firm leaf they are called sorry singular source बोल दाने है spores are reproduced in the soil in the sorry sorry spores are produced in the soil आ देखो example ferns है कैने ferns दे पत्यां दे नीचे ब्राउन ब्राउन कलर दे dot like structures हुँदी जिन्नों बोल देया सौरी जहां सौरस जो दो मिट्टी दे विच डिग देने दाने वनके तो इन्थो नमा प्लांट ग्रो कर दे नेक्स्ट है एग्रिकल्चर खेती दे जेड़ी अपर प्रैक्टिस हुँदी है जी सब नू पता तुसी सारे पेंट चे रहने सब नू पता फसना की में हो गाई जन्दियाने सब तो पहला मिट्टी त्यार हुँदी है मिट्टी त्यार हुँदी है मिट्टी त्यार हुँ सभ्षाइब गयरा है। पैट सुन देए वीड्स गयरा हुनना तो ठीक है तो अपस्टाट कर दें अगरिकल्चर अप्लांट्स ग्रो ओने लार्ड स्केल फूर फूड अधर पर्पस आरकाल क्रॉप्स क्रॉप्स डेफिनिशन बन दिया हैं करें अपस्ट बुटे गोनियों स सिंगल प्लांट होंदे है मधनाज बहुत ज्यादा चाहिदे हुंदे बहुत ज्यादा प्लांट गो कर आए आए धिनने for the food फूड लैंग अड़र पर्पस जिवैं पर नर्मा के बीच दिच्टे आथे लिकाटन ली कॉटन ली ठीक है फूड ली चाहिए अधर परपेस ली जो दो बहुत ज्यादा प्लांट्स ग्रों कराई जैंदे उन्हों बोल दियां पर क्रॉप्स दा प्रैक्टिस ऑफ ग्रोइंग क्रॉप्स इन हीुज क्वांटिटी इस काल्ड अग्रिकल्चर प्रैक्टिस मतलो स्टैप जड़े जड़े स्टैप हों देने क्रॉप्स केड़ी हुन दिया राइस वीड पल्स इता सबनु पता है फाइबर क्रॉप्स जूट कॉटन हैं वाइल सीट्स जिना तो अपनों ऑइल मिल दा है मस्टर्ड सान फ्लार कोकोनूट एंड सोया भी ओल को क्रॉप्स नी रिक्वार्टिलाइट स्वाइल वाटर सनल अबढ़ क्रॉप्स योट हाइब आ नकसा कर दो मदेशिंस्ट इसलिए वेंटर सेण चुन धिया धैत यह लागला climate condition चाहिंदी उन season दे according दो टाइप दे फरसला हुंदिया जिन्नों आपप बोल दे खरीफ crops and rabbi crops in India we have two type of seasonal crops crops grown in the summer are called creep crops definition राज बहुत important है नोट करने हैं crops grown in the summer season are called creep crops to give them a rush in deep þयोलर केडी ता समम्मृ नूँ पता है they are are strong in June and harvested between September and October June which wait about cert indubbल कटाई क्लें example क्याइँ इतिरूर लिखना पीन राइस यूर्ट मिलेट हैंप सुवयह बीण मेज बाजरा ieten sunflower and qra fair share crops all are gotta weather looks like mango peach watermelon लेची, एप्रिकोट, मस्कर मेलन और पल्म और ग्रोन इन समर, गॉर्ड, ब्रेंजल और पंकिन और आल्सो ग्रोन इन समर, उस्त पार नेक्स्ट है, क्रोप्स ग्रोन इन विंटर सीजन और काल्ड रभी क्रोप्स, यह देफिनिशन सेकिंड करने हैं तुसी, जेडियां फसला सार्थियां दे मौसं देबिच बीचिएं जान देएन, उन्होंन क्यों होल देए आपा, रभी क्रोप्स, एग्जाम्पल्स, ग्राम, वीट, आर सोंग नम्मबर, कैंने नमंबर देबिच पीजिएं जानन देएन, ते हार्वस्ट को तो हनन दे आ है, एपरल देबिच, of agriculture हांची अगरी कल्चर दी स्टेप के डिने स्टेज़ के डिने for a good harvest farmer follow these step to properly tend to crops farmer केडी के step follow करदा हांची देखो बिद पिक्चर शोन आपन विथे first step preparation of soil पहला मिटी त्यार किती यंदी प्राने जमाने देविचे में बल्दान देना हाल देना त्यार किती यंदी सिहुना जेकल हाला देना ट्रेक्ट देना soil is prepared for planting seed by plowing the field either with the tractor और विद बलक this loosen the seed sorry this loosen the soil is soil नो की कर दिया loose टिली कर दान दिया टिली करन दा की मतलब टिली करन की soil देविचे proper amount देविचे air होंदी निया air produce हो जान दिया जेडी को दी roots नो air भी मिल जान दिया next addy manure and fertilizer manure खाद पर दाथा रेस प्रेज़ेड़ा पाने है manure and fertilizer added to improve the fertility of the soil रेस प्रेज नाल की होंदे कई वार मिट्टी दे विचे कई चीज़ी कमी होंदी है कई मिनर्स दी कमी है जेड़ी प्रांट्स नो चाहीं दी होंदी है तो कमी कान भी कर देने manure and fertilizer next sowing of seed bees बिजना healthy good quality seeds are sown either manually or with the help of machine called seed drills बिजना healthy seed drill machine बिजना healthy seeds should not be planted too deep or too close to each each other इरिगेशन इरिगेशन मतला संचाई पाणी देना the field is watered at regular interval either through rainwater or by using irrigation method आंजे एरिगेशन कें देफर पाणी है खेता नू रहेगूलरी देना चाहिंदे regular कीदे तो जानता मेधे पाणी ना जा इर्इकेशन मैं तूबल लुग्यां अलगलग तरीक्वा है नापनल पाणिदीन नैंड कोई प्राप कर देने जह जांगी रम कोड़े आ जान्दे उनना तो प्रटेक्ट कानली की उसे प्रे कर दे आपा पैस्टी साइड्स और वीडी साइड्स पैस्ट होंदेने कीडियम कोड़े ते वीड्स होंदे नदीन ठीक है नेक्स्ट है हार्वेस्टिंग ऑफ क्रॉप लास्ट स्टेप आगे हार्वेस्ट मतलब कटना राइपन क्रॉप्स और हार्वेस्टर आइदर मैनूली और वा यूजिंग मशीन काल्ड हार्वेस्टर्स जिमें हुन कंकदी कटाई होई है कादे नाल होई मशीन कंबाई नाल हो बढ़ाय वनगी पक आप आए वी होगी ऑन्हुं फिर टोर करना भी जरूरी है चंगीत ना स्टोर करना हार्वेस्टड रॉप्स Grain's are then stored in a clean, dry and well ventilated place in sealed container Saaf, Sukke, well ventilated, मतलब होते हवा लगनी चाहिए Placed in sealed container, बंद container रांदे विच रखी जान दिये The Grain's needed to be protected from birds, insects and rodents के जड़े Grain's होंदे दाने, जुमें कनकदे दाने होगे पंचियां तों, कीडियां तों, rodents चूहे वगयारां तों बचा के रखना चाहिए Therefore, after the crop are harvester, the Grain's are usually stored in Grainaries गुदाम जी नों बोल दियां पकेंदे, जो तो ही हार्वेस्ट कटे यां दिने ताने नों अग्रेनरी गुदामा अवगयारान दिविच्च स्टोर किता है है एजे नाल रजे अपने फर्स चैप्टर कंप्लीट होंदे है चैप्टर चो तुसी चंगी तरह रीड करना है नेक्स्ट थर्स रहे तो अड़ा मैं एजे बुक बर्क दा टेस्ट लेना है वर्कशीट पे जूँगी तो अनू तुसी वो सॉल्व करके अंसर मेंनू सेंट करने होंगी अगर तो अनू चैप्टर पर अंच कोई प्रॉब्लम होंदे है वीडियो नू दुबारा देखो जो बीडियो पढ़के भी कोई से चीज कोई प्रॉब्लम होंदे तुसे मेंनू कॉल करके पुछ सकते हैं थैंक यू